Hello everyone, welcome to ixambee. मेरा नाम है अश्विनी पुंडीर और मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। सो गाइज, एक न्यू Notification आया है आईडीबी, आईडीबीआई बैंक की ओर से। अभी कुछ टाइम पहले भी इनकी तरफ से एक रिक्रूटमेंट का प्रोसेस जो है स्टार्ट हुआ था और अभी आज ही क्या हुआ, एक और लेटेस्ट Notification आया है इनकी ओर से जो इनकी वेबसाइट पर पब्लिश हुआ है। ये है वो, वो पूरा फुल डिटेल्ड Notification यहाँ पर, और ये है आपका भाई किसके बारे में, आईडीबीआई बैंक के जो आपका recruitment of junior assistant manager JAM grade O 2025-26, ठीक है। ये जहां पर दो आपकी जो, अ, अलग-अलग यहाँ पर पोस्ट है, ठीक है। बेसिकली जेएम यहाँ पर ग्रेड ओ और आपका यहाँ पर ए ए ओ, ये ए ओ ये अलग है, ये आपका जो है डबल ए ओ वाला जो पार्ट है ये आपका एग्रीकल्चर से रिलेटेड है आपका, ठीक है। ये दो पोस्ट यहाँ पर आपकी आई हैं, ठीक है। एक पोस्ट है आपकी assistant manager JAM grade A O, जहां पर आपकी जर्नलिस्ट की पोस्ट है, और ये जर्नलिस्ट की पोस्ट जो है आपकी, ये आपकी बैठ रही है भाई लगभग 500 के आसपास, ठीक है। 500 पोस्ट है आपके जर्नलिस्ट पोस्ट के लिए, और specialist post pan India overall ये आपकी 100 पोस्ट हैं टोटल, ठीक है। ये रहेंगे आपकी एग्री एसेट ऑफिसर, ठीक है। ये है आपका agri asset officer double A O की पोस्ट, ठीक है, स्पेशलिस्ट में। और ये जो पोस्ट है आपकी जो, अ, जो ग्रेड ओ के लिए है, जो, जो आपके जर्नलिस्ट के लिए है, ये रहेंगी आपकी कैटेगरी वाइज, ये रहेंगी आपकी zone wise. Category means zone wise. Ahmedabad के लिए जोन के लिए अलग है, बेंगलुरु जोन के लिए अलग है, चंडीगढ़ जोन के लिए अलग है, चेन्नई, कोची, मुंबई, नागपुर, पुणे, सभी यहाँ पर जोन जो है अलग-अलग वो डिफाइन किए हैं। और जो इनकी वैकेंसीज है वो आपको जोन वाइज ही फिल करनी होगी और जोन वाइज ही आपका इसमें जो है वो सिलेक्शन होगा। और जो ये आपकी डबल ए ओ की जो एग्री एसेट ऑफिसर की जो पोस्ट है ये रहेंगी आपकी पैन इंडिया, ठीक है। तो ये पोस्ट होगी आपकी। आगे अब बात करते हैं क्या क्या यहाँ पर चीजें इसमें गिवन है, थोड़ा सा देखते हैं इसको। यहाँ पर इंपॉर्टेंट यहाँ पर लिखा हुआ है candidates will have to apply only for one of the above position, या तो ग्रेड ओ या फिर डबल ओ, ठीक है। आप भाई दोनों के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब खासकर जो आप एग्री वाले हैं उनके पास ऑप्शन है कि दोनों के लिए अप्लाई कर पाओगे, लेकिन आप नहीं कर सकते हो, आपको सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना होगा। एक जर्नलिस्ट पोस्ट है उसमें कोई भी जा सकता है, एक एग्री वाले हैं उनके लिए आगे एलिजिबिलिटी है, उसको नीचे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। In case candidate is applying for grade O, अगर आप ग्रेड ओ के लिए कर रहे हो, ही और she will have to apply for the above listed zone, जो आपको जोन्स गिवन है उसके अकॉर्डिंग आपको करना पड़ेगा, और उसी के अकॉर्डिंग आपकी प्रोफिशिएंसी भी होनी चाहिए, आपकी रीडिंग राइटिंग अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए, क्योंकि जो लैंग्वेज है उस जोन की उसमें आपको चीजें जो है भाई आनी चाहिए, ठीक है। Such candidates also need to furnish a valid domicile certificate. अगर आपको वहां के लिए अप्लाई करना है तो आपको एक वैलिड डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी लाना पड़ेगा अपने लिए, ताकि भाई अटैच कर सको उस जोन में अप्लाई करने के लिए, ठीक है। Subject to required of domicile certificate candidates have to furnish 10 12th की जो आपकी मार्कशीट है वो आपको यहाँ पर जमा करनी पड़ेगी, और अगर ये आपका नहीं हो पाता तो फिर आपको वहां पर चीजें नहीं हो पाएंगी। तो समझ गए, कहने का मतलब ये है कि ये नहीं कि मेरा मन है कि मैं महाराष्ट्र में जाकर, अ, अ, फॉर्म फिल कर दूं या महाराष्ट्र की वैकेंसी के लिए फॉर्म फिल कर दूं, वो पॉसिबल नहीं है। मुझे टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा, प्लस मुझे वहां का डोमिसाइल भी जो है वो लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो जोन वाइज वैकेंसीज हैं, ये आपको यहाँ पर समझना है, ठीक है।
ये हो गया आपका, ठीक है। अब अगर आगे चलते हैं, ठीक है, बात करते हैं कि क्या क्या इसमें चीजें हैं। कल से मतलब ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर से इसके जो डेट्स हैं, जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो जाएंगे और चलेंगे कब तक, तीस नवंबर तक। सिर्फ दस दिन का टाइम आपको यहाँ पर दिया गया है और एग्जाम जो है आपका मोस्ट प्रोबेबली दिसंबर एंड में हो जाएगा। दिसंबर जनवरी डेट दी है, बट शायद दिसंबर में आपका जो एग्जाम एंड में आपका हो जाए। बात करते हैं एलिजिबिलिटी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। एक अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक आपकी यहाँ से एलिजिबल क्राइटेरिया जो है वो मांगी गई है, चाहे वो आपकी कैटेगरी हो, नेशनैलिटी हो, एज हो, एजुकेशन हो, सभी कुछ आपका एक अक्टूबर से पहले पहले होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया आपका। आगे एज, एज क्या है आपकी, ग्रेड ओ जर्नलिस्ट के लिए मिनिमम जो है बीस साल है, मैक्सिमम जो है ट्वेंटी फाइव ईयर्स है, ठीक है। ये आपके यहाँ पर गिवन है। अगर बात करते हैं इसके इसकी, यहाँ पर आपके जो जर्नलिस्ट की पोस्ट है, यहाँ पर आपने कोई भी डिग्री की हो, ठीक है, बैचलर्स डिग्री की हो any of the discipline from university recognised of the government, ये कोई भी डिग्री आपसे मांगी गई है, और डिप्लोमा यहाँ पर एंटरटेन नहीं किया जाएगा। डिप्लोमा किया है तो आपका वो डिग्री में काउंट नहीं होगा। प्लस अगर मैं डबल ओ स्पेशलिस्ट जो आपकी एग्री एसेट ऑफिसर की है, उसमें चार साल की डिग्री आपसे मांगी गई है, बीएससी हो, बीटेक हो, बीई हो, एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर में, इंजीनियरिंग में, फिशरी में, साइंस में, एनिमल हस्बेंड्री में, वेटरनरी साइंस में, इन सभी में आपको चार साल की डिग्री आपसे मांगी गई है। अब वो बीएससी है, बीटेक है, बीई है, वो आपसे यहाँ पर मांगा गया है, ठीक है। मिनिमम पासिंग परसेंटेज भी आपसे यहाँ पर मांगा गया है। अगर आप जनरल, जनरल कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी या फिर ओबीसी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो साठ परसेंट आपसे आपसे मांगा गया है। अगर आप एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी से अगर हैं तो आपसे यहाँ पर फिफ्टी फाइव परसेंट मांगा गया है। प्लस जो आपसे यहाँ से कंप्यूटर लिटरेसी, मतलब कंप्यूटर में आपसे यहाँ से प्रोफिशिएंसी मांगी गई है, ऐसा कोई खास डिप्लोमा सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया है, बट आपको कंप्यूटर पर काम करना आना चाहिए, ये इनका यहाँ पर मतलब है, ठीक है। आगे बात करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई नौकरी है, है ना, बहुत अच्छी नौकरी है। चलिए बात करते हैं भाई एमोल्यूमेंट्स और कैरियर एस्पेक्ट्स की। On joining the bank service as grade O, अगर आप ग्रेड ओ के लिए काम करते हैं, ठीक है, आपका सीटीसी जो, जो रेंज करेगा वो छह लाख से लेकर साढ़े छह लाख पर एनम तक चलेगा, ठीक है। Class A CT at the time of joining, ये यहाँ पर साफ साफ गिवन है, ठीक है। एनुअल इंक्रीमेंट जो रहेगा वो आपकी परफॉर्मेंस जो होती है उस पर रहेगा, ठीक है। The apprentice would be covered under the IDBI limited pension scheme, ठीक है, ये आपके चलेगा यहाँ पर, ठीक। कैरियर प्रोस्पेक्ट्स की बात करें तो ग्रेड ऑफिसर के लिए, ठीक है जी, as per extant banks norms subject to amendments from the time, grade A officers shall be considered to promotion for the next cadre grade A. Grade O से आप ग्रेड ए बन सकते हैं अगले तीन साल में, ठीक है, ये भी आप समझिए, ठीक है, तीन साल में आपके यहाँ पर प्रमोशन हो जाएगा, ठीक है, बट काम करना पड़ेगा, परफॉर्मेंस के बेस पर यहाँ पर चीजें होंगी, ठीक है। अब देखो भाई प्रोसेस क्या है, एग्जाम में क्या करना है। Selection process shall be comprised of online test, OT, document verification, DV and personal interview. तीन चीजें होंगी, ऑनलाइन टेस्ट होगा एक, डीवी होगा आपका, फिर आपका पीआई होगा, फिर आपका रिक्रूटमेंट जो मेडिकल है वो होगा। क्या क्या होगा भाई इसमें स्ट्रक्चर में देख लीजिए आप जरा। देखो लॉजिकल रीजनिंग, डेटा एनालिसिस और डीआई, ये आपके 60 क्वेश्चन 60 नंबर के 40 मिनट्स, 40 मिनट्स सेक्शन टाइमिंग गिवन है। इंग्लिश लैंग्वेज 40 क्वेश्चन 40 मिनट्स 20 मिनट में करने हैं। क्वांट्स 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स 35 मिनट्स में। और general economy, banking awareness, computer, IT सब कुछ इसमें आ जाएगा 60 क्वेश्चन 60 नंबर के 25 मिनट में, ये आपसे बोला गया है, ठीक है। और अगर आप डब्ल्यू के लिए है उसके लिए आपका फिफ्थ जो एक और टेस्ट है वो होगा, जो आपका प्रोफेशनल नॉलेज है, 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स के 45 मिनट्स में, ठीक है। और यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी आपका जो है वो इसमें आपका ये होने वाला है, ठीक है। सो इस तरह से यहाँ पर आपकी चीजें हैं, ठीक। यहाँ पर आपका पूरा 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 फॉर्म है, उसको आप देख लीजिए। पेनल्टी फॉर आंसर कितनी है, point two five, point two five की आप, आपके यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है। सो अभी तक यहाँ पर कुछ ऐसा कुछ एक्सपीरियंस आपसे यहाँ पर नहीं मांगा गया है इसमें, आप वो देख सकते हैं, ठीक है। फिर आपका पीआई होगा, जोन वाइज आपका यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है। तो अच्छी जो अच्छी जॉब है, ठीक है, अच्छी नौकरी है, इसको आप देखिए, इस फॉर्म को आप फिल कीजिए, ठीक है। ये आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, नेशनल सिटीजनशिप है, ठीक है। ये आपका जो रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर दे दिया गया। सो देखो भाई, हाँ, ये आपको यहाँ पर फिर से जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो दे दी गई, ठीक। सो आपके जो भी फ्रेंड्स हैं या फिर आप लोग हैं या ठीक है, अगर आपको इस फॉर्म, अगर आप किसी बैंक एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सो एक और फॉर्म आपके लिए है, इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए, इस फॉर्म को आप देखिए, अच्छी नौकरी है काफ़ी, ठीक है, 500 वैकेंसीज हैं, जाइए इसमें और 3 साल बाद ग्रेड ऑफिसर आप बन जाएंगे तो आपको क्या दिक्कत है ना। इसको आप देखिए अच्छे से। और इस, इस एग्जाम के रिगार्डिंग अगर कोई भी क्वेरी है आपकी, इसके mock test के रिगार्डिंग, इसके कोर्स के रिगार्डिंग, सो आप मैं नीचे कॉमेंट में आप लिख सकते हैं, उसके, उसके लिए फिर मैं एक न्यू वीडियो, लेटेस्ट वीडियो जो आपके लिए मैं लेकर यहाँ पर आने वाला हूँ, ठीक है। 60% है, मतलब सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी परसेंट मतलब 60% ही होगा, 59.9 भी वो कंसिडर नहीं किया जाएगा। सारी बातें यहाँ पर लिखी हैं। 30 पेजेस का ये notification, thirty, I think 35 का, का ये Notification है पूरा, इसको आप देख लीजिएगा, है ना। और इसको आप देखो भाई, फॉर्म फिल करो और बढ़िया है, इसको आप देखो, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में आपको बताने के लिए, समझाने के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video. जाइए इस फॉर्म को अच्छे से आप देखिए वीडियो को, कोई भी दिक्कत अगर आती है इस Notification को पढ़ने में आप कमेंट बॉक्स करिए, मैंने ये भी अटैच नीचे करा दिया है, इसको आप जाके एक बार पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो thank you so much guys, with ixambee you can prepare 50% faster. Will meet in the next video. Thank you.